नमस्कार दोस्तों दोस्तों सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं और सर्दियों के इस मौसम में आप सभी अपनी सेहत अच्छी बनाए रखें, इसके लिए मैं आपको एक बहुत अच्छी जानकारी देने वाला हूँ। जो, जो लोग चालीस साल से ऊपर हैं उनके लिए ये जानकारी बहुत अच्छी साबित हो सकती है। और ये वैसे तो हर उम्र के व्यक्ति के लिए अच्छी जानकारी हो सकती है, लेकिन विशेष तौर से चालीस के बाद ये काम करना ज़रूरी है। चलिए मैं बताता हूँ आपको क्या है। और इससे पहले मैं एक आप लोगों से अपील करना चाहूँगा कि जो व्यूअर्स नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दें, जिससे हमारे वीडियोस के आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन उनको टाइम पर मिल सकें। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं, टाइम वेस्ट ना करते हुए। आज सुबह जब हम घूम रहे थे उस समय मेरे एक मित्र ने मुझसे कहा कि मुझे बहुत परेशानी है, मैं कब्ज़ से परेशान हो चुका हूँ और साथ में गैस भी परेशान कर रही है, तो अब मैं इसके लिए क्या करूँ। तो मैं आपको एक इसका बहुत अच्छा उपाय बताता हूँ।
चलिए मित्रों, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप क्या करेंगे। आप एक गिलास लेंगे, उस गिलास में जितनी मात्रा मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ अच्छे से देख लीजिए, उतनी मात्रा आपको मेथी दाने की लेनी है और आपको ये गिलास में इस तरह से इसको डाल देना है। उसके बाद इसके, इसमें जो है पानी डालना है, आपको पूरा गिलास भरना है, ऊपर तक पूरा गिलास भर दीजिए और गिलास को भर भर करके आपको उसको ढक करके रख देना है। और इसको रखने के बाद ये काम आपको करना है रात के समय। रात के समय आप मेथी दाने को गला दीजिए और इस तरह से रख दीजिए और इसको ढक करके रख दीजिए। पूरी रात इस दाने को गलने दीजिए आराम से। आ, ये पूरी रात गलेगा तो दाना जो है इसका कड़वापन होगा वो सारा का सारा निकल जाता है, कड़वा बिल्कुल नहीं लगेगा आपको ये। अब मैं आपको बताता हूँ क्या करना है इसके।
सुबह उठ कर के पानी को सिप बाय सिप पीना है और ये पीने के बाद दाने को, जो बचे हुए दाने हैं उनको चबा चबा करके खा लेना है। ये खाली पेट करना है रोज़। बेहतर होगा आप फ्रेश होने से जाने से पहले अगर ऐसा कर लें तो। अगर आप फ्रेश होने के बाद भी आकर करते हैं तो भी चलेगा, लेकिन वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होगा। इसलिए मेरा यही कहना है कि उठें और उठते ही ये पानी पिएँ और साथ में चबा करके दाना खाएँ और उसके बाद फ्रेश होने जाएँ। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ इसका फ़ायदा क्या होगा। इसका फ़ायदा ये होगा, सबसे पहले दूसरे या तीसरे दिन से ही आपको इसका लाभ दिखना शुरू हो जाता है। आपको सबसे पहली चीज़ तो क्या है, कब्ज़ की शिकायत जो होगी वो ख़त्म हो जाएगी टोटल, जब तक आप ये करेंगे। और ये आपको आ, करना है लगातार करीब पचास साठ दिन कर सकते हैं, क्योंकि अभी दिसंबर का महीना चल रहा है, दिसंबर जनवरी तक बहुत आराम से गर्म गर्मी नहीं आएगी, सर्दी रहेगी। और गर्मी के मौसम में कभी भी इसको नहीं करना चाहिए क्योंकि ये बहुत गर्म होता है। तो ये सावधानी आपको ज़रूर इसके साथ में करनी है। और इसके फ़ायदे बताता हूँ मैं आपको, और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर किसी को शुगर है तो उसको शुगर लेवल उसका डाउन हो जाएगा, शुगर उसकी बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगी। अगर किसी व्यक्ति को हाथ पैरों में दर्द है, किसी को मस्कुलर पेन है, किसी को दर्द हो रहा है, किसी का पेट दर्द करता है, तो ये सारी चीज़ें भी जो सर्दी की वजह से होती हैं वो सारे के सारे दर्द आपके चले जाएंगे। दूसरे तीसरे दिन से आपको लाभ दिखना शुरू हो जाता है इसमें। इसको निर्बाध रूप से आप 40-50 दिन 60 दिन आराम से कर सकते हैं। फरवरी तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। बस मार्च में इसको बिल्कुल यूज़ ना करें क्योंकि फिर गर्मी शुरू हो जाती है और गर्मी में फिर प्रॉब्लम हो जाएगी आपको। तो ये मैंने आपको जो एक नुस्खा बताया ये आप यूज़ करके देखें, बहुत यूज़फुल है आपको कई चीज़ों में। ये कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। इसके कई गुण हैं दोस्तों, इसके अनगिनत गुण हैं जो आपको आपको पता चलेगा जब आप इसको यूज़ करेंगे। तो आप डेली रूटीन में ये बना लीजिए और जब तक सर्दियाँ चलें, हर सर्दियों में ऐसा करें आप, बहुत फ़ायदा होगा। तो दोस्तों चलिए मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।